अब दूध और दही को भी जो है वो जीएसटी के दायरे में लिया जा रहा है। सरकार की तरफ से ये दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। आज से जो है वो दिशा निर्देश थे कि आज से जो है वो दूध और दही जिस तरीके से जो पैक्ड दूध दही आता है उसके ऊपर अब जीएसटी जो है वो लगाई जाएगी, जिसके बाद कहीं ना कहीं दूध और दही के दाम जो है वो बढ़ सकते हैं। इस समय हम खड़े हुए हैं एक मदर डेयरी के बूथ के ऊपर जो कि फरीदाबाद के सेक्टर आठ में स्थित है। और आपको बता दें कि पहले काफ़ी प्रोडक्ट पे जो खाद्य प्रोडक्ट हैं उन पे ज़्यादातर पे जो है वो जीएसटी लग करके आती थी, जिसके बावजूद उनका जो रेट है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा असर दिखाई देता था, कस्टमर के ऊपर प्रभाव पड़ता था। और एक हमारे साथ अभी दुकानदार मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि दूध और दही पे जीएसटी लगने के बाद कितना असर पड़ेगा। क्या नाम है जी आपका?
मेरा नाम राजीव कुमार झा हुआ और मैं दुकानदार हूँ। जीएसटी लगने के बाद जनता को पॉकेट पे थोड़ा सा पड़ेगा असर, क्योंकि सीधा अठारह परसेंट यदि जीएसटी लगाती है सरकार तो कोई भी चीज़ का रेट, जैसे जिस चीज़ का रेट पचास रुपये है तो उस पर अठारह परसेंट लगाएँ तो मोटा मोटी जो है दो रुपये सीधा सीधा उसका रेट हाइक हो जाएगा फिर।
आज से जो है वो बताया गया था, नोटिफिकेशन जारी होना था, रात से क्या क्या रेट आया है, जीएसटी लग के आई है नहीं आई आपको?
नहीं, अभी तक तो जीएसटी लग के नहीं आई है इनवॉइस और फिर देखते हैं शाम में आती है तो क्या है उसका शाम में।
फ़र्क की बात कर जाए तो अभी कितने रुपए किलो बिक रहा है और कितना फ़र्क पड़ेगा
आ, जैसे अभी जो दूध पचास रुपये किलो बिक रहा है, यदि उस पर अठारह परसेंट जी एस टी लगाने के बाद चलिए जो लगा दी जाएगी तो सीधा सीधा अठारह पाँच दूना दस, यानी कि एक रुपये, सॉरी एक रुपये का असर सीधा सीधा पड़ेगा। हाँ, यदि अठारह परसेंट लगाते तो अठारह पंचे नब्बे, नब्बे पैसा से एक रुपये के करीब में असर पड़ेगा सीधा।
इसका असर जो है वो दुकानदारों पे जो है वो कम दिखाई देगा, क्योंकि दुकानदारों का तो रिफंड आ जाता है कहीं ना कहीं, लेकिन आम जनता के ऊपर पड़ेगा।
हाँ, दुकानदारों का तो जीएसटी रिफंड आ जाता है, बट आम जनता के लिए मुश्किल हो जाएगा।
तो कहीं ना कहीं जो जनता जो है वो पहले से महंगाई की मार जिस तरीके से झेल रही थी, अब वो महंगाई की मार कहीं ना कहीं अब दूध और दही के जिस तरीके से हरियाणा में कहा जाता है दूध दही का खाना है और हरियाणा के अंदर जो है वो आना है, तो कहीं ना कहीं अब उस दूध दही पे भी जो है वो जीएसटी लगने जा रही है। और उसके बावजूद अब हरियाणा के लोगों या पूरे देश के लोगों की बात कर जाए तो कहीं ना कहीं इसका असर उनकी पॉकेट पर देखने पर को मिल सकता है, क्योंकि पहले से ही तमाम तरह की चीज़ों के ऊपर जो है वो लगातार महंगाई की मार जो है वो आम जनता झेल रही है और अब दूध दही के बाद जीएसटी लगने के बाद कहीं ना कहीं इसका असर आम लोगों के ऊपर जो है वो खासा असर पड़ता दिखाई देगा। फरीदाबाद से अनिल राठी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।